Happy healthy wealthy times. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वेट लूज़ करने की एक हेल्दी और इजी रेसिपी जो कि झटपट से बन के रेडी हो जाती है और ये खाने में भी टेस्टी होती है। तो चलिए देखते हैं कि इस रेसिपी को मैंने किस तरीके से बनाया है। Vegetable paneer stir fry बनाने के लिए मैंने एक पैन लिया है और पैन में हम डाल देंगे तेल। बहुत कम तेल डालना है और जो तेल आपको पसंद हो वो आप डाल सकते हैं। उसके बाद हम इसमें एक टेबल स्पून लहसुन डाल देंगे महीन कटा हुआ, और लहसुन को तेल में आधे मिनट के लिए फ्राई करेंगे। लहसुन को ब्राउन नहीं करना है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक कप गाजर, आधा कप ब्रोकली। मिला लेंगे एक बार दोनों को। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक कप शिमला मिर्च, एक कप प्याज और फिर से हम इसको मिला लेंगे और हाई फ्लेम पर हम सारी चीज़ों को दो मिनट तक फ्राई करेंगे। चलाते हुए फ्राई करना है। आप अपनी पसंद का और भी कोई सब्ज़ी डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। दो मिनट बाद आप देख सकते हैं कि सब्ज़ी जो है वो अच्छे से फ्राई हो गया है। और अब हम इसमें डाल देंगे 250 ग्राम पनीर, जिसको मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है। पनीर डालने के बाद पनीर को भी हम सब्ज़ी में मिला देंगे। पनीर को मिलाने के बाद हम इसमें आधा छोटा चम्मच काली मिर्च डालेंगे क्रश किया हुआ, आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स, नमक डालेंगे हम इसमें स्वादानुसार, और एक छोटा चम्मच सोया सॉस। और सारी चीज़ों को हम फिर से एक बार अच्छे से मिला देंगे। गैस का फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हम सारी चीज़ों को ढक के दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। नमक डालने के बाद सब्जी जो है वो पानी छोड़ेगा, तो इसको ढक के पका लेंगे। तीन मिनट बाद मैंने इसका ढक्कन हटा दिया है। एक बार मिला लेंगे हम सारी चीज़ों को। और अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप स्प्रिंग अनियन, यानी कि पत्ते वाला प्याज। इसको भी हम सारी चीज़ों में अच्छे से मिला लेंगे। हल्के हाथों से मिलाना है, नहीं तो पनीर जो है वो टूट जाएगा। और अब हम गैस को ऑफ कर देंगे।
और ये हमारा Vegetable Paneer Stir Fry बनके रेडी हो गया है। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.